भूटान एक ऐसी सस्ती वुदेश यात्रा जो होगी आपके बज़ट में। भूटान एक ऐसा देश है जो पूर्वी हिमाले के परवती शेत्रों में इस्थित है। और दक्षण एश्याई शेत्र में सबसे स्वक्ष देशों में से एक है। आपको बताने कि भूटान में एकता बनाय रखी है। भूटान की सीमा भारत के सिक्किम, असम, पश्चिम बंगाल और अरुनाचल प्रदेश के राज्यों से लगी हुई है। आपको बता दे कि परियावरन की रक्षा भूटान का एक समविधानिक दायत और यहां का 60 प्रिस्चत हिस्सा आज भी जं प्राकर्ति प्रेमी लोगों के लिए स्वरक के समान है। बहुत से लोग इनकी प्राकर्तिक सुंदर्ता की वजह से यहां पर यात्रा करना पसंद करते है। भूटान का प्राचीर इत्हास मिथक के रूप में है। अनुमानता भूटान में 2000 इसा पूर्व वस्तियां बसन अधिकांश्त अग्याती है। इस काल में तिबत में अशान्ती होने के कान बहुत से बहुत विक्षू यहां आगे। बार्मी शताबदी में इस्थापित हुआ द्रिकपा और कग्यूपा संपरदाएं आज भी यहां का प्रमुक संपरदा है। इस देश का राजनितिक इत इतियास इसके धार्मिक इतियास के निकट संबन्द रखता है। 17 सदी के अंत में भूटान ने बहुत धर्म को अंगीकार किया। 1865 में ब्रिटेन और भूटान के बीच सिंचुल संदी पर हस्ताक्षर हुआ। जिसके तहत भूटान के सीमवरती कुछ भूभाग के बदले कुछ वार्सिक अनुदान देने का करार किया गया। ब्रिटेस प्रभाव के तहट 1907 में वहां राजशाही की स्थापना हुई। तीन साल बाद एक समझवता और हुआ। जिसके तहट ब्रिटेस इस बात पर राजी हुए कि वे भूटान के आंतरिक मामलों में लेकिन भूटान की विदेश नीती इंग्लेंड द्वारा तै की जाएगी। बाद में 1947 के पश्चाथ यही भूमिका भारत को मिली। दो साल बाद 1949 में भारत भूटान समझवते के तहट भारत ने भूटान की वो सारी जमीन उसे लोटा दी जो अंग्रेजों के अधीन थी इस समझवते के तहट भारत को भूटान की विदेश नीती इवं रक्षा नीती में काफी महतपूर्ण भूमिका दी गई। भूटान का सबसे आकशन इस्थल पारो। पारो भूटान की पारो घाटी में एक इस्थित छोटा सा शहर है जो 155 मंदरों और मठों का घर है। प 1269 वर्ग मीटर शेतर में फैला हुआ है। आपको बता दे कि पारो में भूटान का एक मात अंतरास्थी हवाई अड़ा भी है। और इसे धरती पर उतरने के लिए सबसे चुनोती पूर्ण हवाई अड़ा माना जाता है। पारो कई सारे आकर्शनों से भरा हुआ है। यहा पारो में ऐसी कई जहें जो परेटो कों द्वारा सबसे ज़्यादा देखी जाती है। जिन में मठों से लेकर कई म्यूजियम के नाम शामिल है। पारो की घूमने लाइक जगह मैंसे रिंगपूंग, डंगजोंग, भूटान नेशनल म्यूजियम और पारो विकेंड मार्क लोंग, किला गोंबा, जंगल सरू लखांग, भूटान का प्रशिद परेटन इस्तल थिंपू, थिंपू को भूटान के केंड़ के रूप में जाना जाता है। जो देश के मद्य पश्वी भाग में इस्तित है। आपको बताने कि थिंपू भूटान की राजधानी भी जिसे पुनाखा के बाद वस 1961 में राजधानी गोशित किया गया था ये भूटान में एक ऐसी जगे है जिसे अपनी नाइट लाइफ के बारे में जाना जाता है तिमफू देश की एक ऐसी जगे है जहां आज भी भूटानी परंपराएं कायम है क्योंकि इसमें बुद्ध दोर डेनमा जैसी विवन वास्टू का लाएं संजर चनाएं हैं जो तिमफू में प्रवेश के दौरान देखी जा सकती है यहां पर टेक्स्टाई म्यूजियम, लाइब्रेरी, आर्ट इस्कूल, अन, विकेंड मार्केट यहां के प्रमुक आकशन है तिमफू पारो इंटरनाशनल से एक घंटे की ड्राइव पर इस्तित है जो परंपरा और आदुनिक्ता दोनों का मश्रण है तिमफू एक मात्र ऐसी राजदानी है जहां पर कोई ट्राफिक लाइट नहीं है तिमफू में देखने लाइग जगर तरशी छोड डजोंग, चंगंखा लखांग, टैंगो गोंबा, मोती थांग, टेकन प्रिजव, डेचन, फोडरंग, भूटान का राश्ट्री बस्तकाले, संप्ली भूटान, नेशनल इंस्टिटूट अफ जोरिंग चुसुम वांग्ड्यू फोडरंग, वांग्ड्यू फोडरंग भूटान के सबसे बड़े जिलों में से एक है, जो मठों और मंदरों से लेकर वनिजीव और देहाती गाउं से भरा हुआ है वांग्ड्यू फोडरंग उत्तर में वांग्चुंग, सेंटेनियल, पार्क और दक्षरपूर्वी शेत्र में जिंग में दोर्जी निशनल पार्क के साथ कई पौधों और जानवरों की परजातियों का घर है यहाँ पर परेटक आर्केड, डोडोंडे ड्रोन, ब्ल्यू पॉपी और रेड पांडा, इसनों लेपर्ड, ब्ल्यू शीप और ब्लाग बीए जैसे दुरलव जानवरों को देख सकते है वांग्ड्यू फोडरंग परेटन प्रकृति प्रेमियों के घूमने के लिए एक बहुत अच्छी जगह है अगर आप भुटान की यात्रा करने के लिए जा रहे हैं तो आपको वांग्डिू फोडरंग के परेटन इस्थलों की यात्रा करने के लिए अवश्य जाना चाहिए वांग्यू फोडरंग के प्रमुक परेटन इस्थल है जिग में सिंग ये वांग्चुम नेशनल पार्क, फोब जी खा घाटी, शाराडब का मंदर, रिंचे गांग गाउं, अधा और रुखा विलेज, जकर परेटन, वांग्यू फोडरंग, डिजॉंग, जकर टूरिजम जकर चोखोर घाटी के तलहटी में बसा, बुम्थांग में सबसे बड़ी और सबसे खुबसूरत घाटी है, आपको बताने कि जकर को लिटल सुच्जर लेंड के रूप में भी जाना जाता है, जकर बुथांग जिले का प्रमुक प्रशासनिक शहर है, यह जगे मठों और जोंक्स के साथ बिंदीदार व्रक्ष परवत स्रंकलाओं से घरी हुई है, जिसकी वज़े से यह इतिहास प्रेमियों और प्रकृती प्रेमियों दोनों के लिए एक आदर्स जगे है, जकर कई एतिहासिक और प्रवित्र इसलों से भरा हुआ है, इसे भुटान में बौत ध इसलों की यात्रा करने की यहाँ पर यात्री अन गतिविदियां जैसे ट्रेकिंग, माउंटेंग, बाइकिंग का भी मज़ा ले सकते हैं, जकर के परेटन इसल, जकर डिजॉंग, चक लखंग, मेबर तसो, खर्चु गोंबा, द्रांग चेल गाउं, तांग घाटी, कोचों सम, लखंग, आदी, फुट्शोलिंग, भूटान का सबसे बड़ा शहर, जो भारत के राज पश्चिम बंगाल से अपनी सीमा को साझा करता है, यह कोलकता और सिली गुडी की यात्रियों के लिए एक प्रवेश बिंदू की रूप में श्रेवा करता है, और भूटान का एक महतपूर्ण आर्थिक केंद्र है, फुट्शोलिंग भूटान के अधिकान शहरों की तुलना में अधिक विखसित है, और इसके बाद भी यह कई प्राकरतिक आकशडों से भरा हुआ है, अपनी फुट्शोलिंग यात्रा के दौरान परेटक जंग्टो पेलरी लखंग, कर खरबंदी मठ, भूटान गेट और खरबंदी गोंबा की यात्रा कर सकते हैं, जंग्टो पेलरी लखंग, एक छोटा सा मंदिर है, जो गुरु रिन पोचे को समर्पित है, यहां ऐस्तित भूटान गेट भारस से प्रवेश के लिए प्रमुक प्रवेश द्वार है, जो पा ब्रीडिंग सेंटर, करबंदी मठ, तरसु नदी, पुनाखा भूटान के 20 जुलों में से एक है, जो समुद्र तल से 1200 मीटर की उंचाई पर इस्तित है, और हिमालय का एक अधभुद द्रश प्रस्तुत करता है, पुनाखा 1955 तक भूटान की पूर राजधानी थी, जिसे ब अलावा यहां भूटान का सबसे लोगप्री साहसिक खिल, रिवर राफ्टिंग मोचू नदी में किया जाता है, अगर आप भूटान की यात्रा करने गा रहे हैं, तो आपको पुनाखा की यात्रा के लिए भी अवश्य जाना चाहिए, पुनाखा परेटन में घूमने खांसम यूली, नामग्याल चोटन, सांग्चे दोर्जी, लुरुप ननेरी बुम्थांग, बुम्थांग चार खुबसूरत पहाडियों का घर है, यहाँ पर कई प्राचीन मठ और मंदर इस्तित हैं, बुम्थांग भूटान में यात्रा करने के लिए सबसे अच्छी जगों में से एक है, जो अपने धर्ब, आध्यात्मिक्ता और इत्यास के लिए जाना जाता है, कुर्जी और तमसिंग लखंग यहाँ के प्रमुक दर्शनी स्थल हैं, और इसके अलावा परेटक पहाडी पर ट्रेकिंग जैसे काम भी कर सकते हैं, बुम्थांग में हर साल फरवरी में बुटानी खाना बिलो समारों का आयजन किया जाता है, जील, उरा घाटी, ओजेन चोलिंग पैलेस संग्राहले, कोचोंगसम लखंग, फोग जीखा घाटी, वांग्यू फोडरंग में काले पहाडों की पश्चम धलानों में एक कटोरे की आकार की घाटी है, जो हरे भरे खेतों के मनमोहक दर्श प्रस्चुत करती है, आपको बत आदे की यह घाटी लुप्त प्राय काली गर्दन वाली क्रेड का घर है, जो सर्दियों के दोरान इस शेतर में आती है, फोग जी का घाटी, जिसे गंग्टी भी कहा जाता है, यह देश की कुछ गलेशियल घाटियों में से एक है, जिंगमे सिंग्ये वांग्चुंग प्सूरत जगह हैं, जहाँ पर परेटक ट्रेकिंग का मजा भी ले सकते हैं, सीधे शब्दों में कहें, तो फोग जी का घाटी, वर्ड वाचर्स और ट्रेकर्स के लिए एक स्वर्ग है, यहाँ पर शांदर तस्वीरें भी क्लिक कर सकते हैं, यह घाटी कई तरह से परेटक इस्थलों से भरपूर हैं, जिनकी यात्रा आपको आवश्य करना चाहिए, फोग जी का घाटी के परेटन इस्थल, गंगते गोंबा, नियोलिंग डेशनिंग मंदर, किवंग लखंग, गंगती नेचर ट्रेल्स, कुजंग छोलिंग, श्रेडा, हा वैली टूरिज हा वैली भूटान के सबसे छोटे जिले के रूप में जाना जाता है, यह भूटान के दक्षन पश्चम में सबसे खूबसूरत इस्थानों में से एक है, जो प्रकरती प्रेमी और ट्रेकर्स के लिए बहत अच्छी जगह है, इसके अलावे है दुनिया की एक मात्र ऐसी पर क्रीम रंग का ब्लू पॉपी देखा जा सकता है, यह जगह काफी कम आवादी वाला शेत्र है, और खाना वदोष चर्वाहों का घर है, हा वैली पारों से 30 किलो मीटर की दूरी पर इस्थित है, जहां चेलेला दर्रा के माध्यम से पहुँचा जा सकता है, इस शेत्र के आसपास भूटान के सबसे अच्छे ट्रेकिंग ट्रेल्स और माउंटेन बाइकिंग ट्रेल्स का आयोजिन भी किया जाता है, अगर आप हा वैली की यात्रा करने का विचार बना रहे हैं, तो यहां जाने का सबसे अच्छा समय, अक्टूबर से नॉम्बर तक का है, तराश मीटर से लेकर चारजार मीटर की उंचाई तक फैला हुआ है, तराशी गांग यह भूटान का सबसे बड़ा जिला है, जो बेहत खूफसूरत और शान्त है, यह भूटान में व्यापार के लिए भी प्रसिद्ध है, जो अजम और तिब्बत के बीच व्यापार मार्क पर ए तराशी गांग में ऐसे कई परेटन इस्थल हैं, जहां पर आप अपनी यात्रा के दौरान जा सकते हैं, तराशी गांग डिजौंग एक किला है, जो यहां के सबसे प्रसिद्ध परेटन इस्थलों में से एक है, इसके साथ ही जिले का अपना घरेलू हवाई अड़ा, योन का बुटान के परेटन इस्थलों की यात्रा करने की योजना बना रहे हैं, तो तराशी गांग और इसके लोगपरी इस्थलों की भी यात्रा कर सकते हैं, पुटान के परेटन इस्थल, फूटान को The Land of Thunder Dragons कहा जाता है, वहीं इसका नाम द्रक्यू है जिसका मतलब होता है ड्रैगन का देश गजब तो यह है कि भूटानी लोग अपने घरों को ड्रक्यूल कहते हैं जिसका मतलब है बरफीले ड्रैगन का घर नमबर दो आपको जानकर आशर होगा कि इस देश में 1974 तक विदेशियों के घूमने पर पावंदी थी 1974 में पहले विदेशी परेटोकों को घूमने की आजादी मिली वो भी आमंतर मिलने के बाद आज भी यहाँ विदेशी सहलाजियों का प्रवेश जनतर संख्या में ही हो पाता है नमबर तीन मानिए आप दिल्ली घूम रहे हो और आपको एक भी ट्रैफिक लाइट ना मिले तो आप चौक जाएंगे लेकिन भूटान की राजदानी थिम्पू में ऐसा ही है वहाँ ट्रैफिक लाइट की जगे ट्रैफिक आफिसर होते है हाला कि एक समय में यहाँ पर सडकों पर रेड लाइट लगाई गई थी लेकिन लोगों के वरोध के बाद इसे हटा दिया गया नमबर चार गंखार पुनसुम यह भूटान का सबसे उचा परवत है लोगों की मानिता के अनुसार यह काफी पवित्र है और यहाँ किसी को भी जाने की आजादी नहीं है नमबर पाँच टीवी पर बैंग हाँ आपने सही सुना भूटान में 2001 से पहले तक टीवी और इंटरनेट प्रतिबंदित था नमबर चे यहाँ एक ही साथ राजशाही और लोग तांत्रिक व्यवस्ता है यहाँ पहला चुनाव 2008 में कराये गया था नमबर साथ भूटान का मुख्य आर्थिक सहयोगी देश भारत है क्योंकि तिब्बत से लगने वाली सीमा को भूटान ने बंद कर रखा है नमबर आट यहाँ प्लास्टिक की थेलिया प्रतिबंदित है नमबर नो भूटान दुनिया का अकेला ऐसा देश है जिसने 2004 से तमाकू पर पूरी तरह बेन लगा दिया है वहीं शराब और ड्रक्स अभी भी परिशानी का कारण बने हुए नमबर दस यहाँ समलंगिक तक गेर कानूनी है वहीं बहु विवाय प्रतिबंदित नहीं भारतियों को वीजा की जरूरत नहीं हिमाले की प्रक्रतिक खुपसूर्ती, शान्ती और सुपून देने वाली बुद्धिस्ट मोनेस्ट्री और हमेशा खुश रहने वाले लोग यह सब भूटानियों की खासियत है जिस वज़े से टूरिस्ट भूटान गुमना पसंद करते है भूटान गुमने आने वाले पश्मी देशों के लोगों को 250 डॉलर प्रति दिन के हिसाब से टूरिस्ट टेक्स देना पड़ता है हाला कि भारत के लोग लकी हैं जैने भूटान जाने के लिए नहीं वीजा की जरूरत है और नहीं उन्हें किसी तरह का अद्रिक्ट टेक्स देना पड़ता है ऐसे में अगर आप भी भूटान जाने का मन बना रहे हैं तो ट्रिप प्लान करने से पहले इन बातों का ध्यान रखिए करेंसी वैसे तो भूटान की लोकल करेंसी गल्टरम है जो भारती रुपय के बराबर ही है और भारत का रुपया भी भूटान में आसानी से चल जाता है लेहाजा भूटान जाने से पहले आपको अपनी करेंसी बदलवाने की जरूरत नहीं बूटान में कमी जगों पर कार्ड एक्सेप्ट किया जाता है लहाजा आपको साथ कैश लेकर जाना होगा कपड़े और जूते बूटान का मौसम गर्मी का हो या फिर सर्दी का यहां एक ही दिन में अचानक तापमान में 10-15 डिगरी का अंतर आ जाता है लहाजा गर्मी के मौसम में भी अपने साथ हलके गर्म कपड़े जरूर रखे गर्मी के मौसम में यहां का तापमान 27 डिगरी के आसपास रहता है जबकि शाम में अगर बारिस हो जाए तो 12 डिगरी तक आ जाता है लेहाजा शाम और रात की हलकी ठेंड में पहनने के लिए आप अपने साथ हलका जैकेट, स्वेटर जरूर रखे भूटान में ट्रावल करते वक्त आपको पहाड़ों पर, मनेस्ट्रीस में और कई दूसी जगों पर काफी चलना पड़ता है ऐसे में कंफर्टेबल जूते पहने जिनसे पैरों में तकलिफ ना हो भूटान जाने का बेस समय बसंत रितु में अपरेल से जुलाई और शरद रितु में सितंबर से नॉबंबर के बीच है इन महीनों में बड़ी संख्या में टूरिस्ट भूटान आते हैं क्योंकि इस दौरान भूटान में सेचु फेस्टिवल जिसे फेस्टिवल अब डांसेस भी कहा जाता है का आयोजन होता है वैसे लोग जो ट्रेकिर में दिल्चस्पी रखते हैं या फिर शांती के तलास में जाना चाहते हैं उन्हें मार्च से मई के महीने के बीच भूटान जाना चाहिए वैसे आप चाहें तो मानसून के सीजन में जुलाई अगस के दौरान में भूटान जा सकते हैं क्योंकि यहां बारिश बहुत ज्यादा नहीं होती। भारत से भूटान कैसे पहुँच जाए। जैगाओं भारत भूटान सीमा पर इस्तित एक भारती शहर है, जो भूटान के फुट शोलिंग से लगा हुआ है। भूटान में प्रवेश करने के लिए पर्मिट राप्त करने की सभी प्रक्रियां यहां अवर्जन कार्याले में की जाती है। भूटान पहुँचने का सस्ता विकल्ब। अगर आप भूटान के लिए एक सस्ती और आरामदायक यात्र करना चाहते हैं, तो बता दें कि आप भारत के किसी भी शहर से बाग डूगरा के लिए फ्लाइट ले सकते हैं। यहां उतरने के बाद आप जैगाओं के लिए टैक्सी किराय पर ले सकते हैं। जिसके लिए आपको लगबग 3500 रुपे किराया देना होगा। बाग डूगरा से जैगाओं पहुँचने में लगबग 4-5 घंटे लगते हैं। इसके बाद आप जैगाओं से फूट शोलिंग की यात्रा कर सकते हैं। अगर आप भूटान की यात्रा अपनी खुट की कार या बाइक से करना चाहते हैं। तो आप एक हजार से बारा सो रुपए की शुल्क का भुकतान करके फूट शोलिंग में छेत्री परिवहन कार्याले से वहन की परमिट प्राप कर सकते हैं। हवाई मार्ग से भूटान कैसे पहुँचें। पारों अंतर रास्त्री हवाई अड़ा भूटान का एक मात्र हवाई अड़ा हैं। यह देश के दक्षन पश्चिम में इस्तित हैं। बैंकॉक, डेली, कूलकता, बोधगया, बागडोगरा, गोहाटी, काटमांडू और धाका से जोड़ा हुआ है। व्रक एर भूटान का एक मात्र एरलाइन है, जो भूटान पारों से दिल्ली, बागडोगरा, कूलकता, बैंकॉक, गया, धाका और काटमांडू के लिए नियमित उड़ाने संचालित करता है। भारत से भूटान की यातर करने के एकशुक, लोगों को यह बताने की बागडोगरा भारत में पारों का निकटम हवाई अड़ा है, और यह भारत के पश्चम बंगाल राज में इस्तित है। सड़क मार से भूटान कैसे जाएं। भारती परेटक भूटान तक बस द्वारा भी पहुंच सकते हैं। भारत से भूटान के लिए कूलकता, सिरली गुडी, हासी मारा से जैगाउं फूट सोलिंग तक बसे उपलब्ध हैं। टिकेट की कीमतें लगबग 500 से 800 के बीटियन ह होती हैं। जो कि भूटान की मुद्रा है। यदि आप अपना टैलेंट बंजरा बीट्स के साथ शेयर करना चाहते हैं, तो दो से तीन मिनिट का वीडियो होरिजोंटल में बनाकर इन नमरों पर भेज़ें।